देखिए दोस्तों, एक मिनट का video है, video पूरा देखिए। यहाँ पर आपको direction cosine फाइंड करने हैं ऐसी रेखा के जो सब एक्सिस के साथ इक्वल एंगल बनाती हो। तो कैसे फाइंड करेंगे? एक्स एक्सिस के साथ अल्फ़ा, वाई एक्सिस के साथ बीटा और जेड एक्सिस के साथ गामा बनाती। इसने क्या दे रखा question में कि यहाँ पे ये जो आपके एंगल है ये क्या है, सब इक्वल है, यानी कोस अल्फ़ा बराबर कोस बीटा बराबर कोस गामा। ये आपके क्या होते हैं, direction cosines होते हैं। एक कंडीशन हम जानते हैं कि L square plus M square plus N square बराबर वन। इसको देखिए दोस्तों क्या लिखते हैं, एल लिखते हैं, इसको एम लिखते हैं और इसको एन लिखते हैं। ओके, या ऐसे समझ लीजिए कि cos square alpha plus cos square beta plus cos square gamma बराबर वन होता है। ये ये तीनों एक दूसरे के इक्वल टू है, तो यहाँ पे सबको कोस अल्फा के फॉर्म में रखने पर यहाँ से ओके थ्री कोस स्क्वायर अल्फा बराबर वन आता है, यानी कोस स्क्वायर अल्फा बराबर वन बाई थ्री, ये इसके गुणा में है यानी मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में चला जाएगा, तो कोस अल्फा बराबर आपका plus minus one by under root three आ गया। स्क्वायर हटेगा तो दूसरी ओर अंडर रूट आता है, अर्थात direction cosines क्या आ गया आपके plus minus one by under root three. देखिए ये आ, इसका वैल्यू आ गया, मतलब इसका वैल्यू आ गया, इसका मतलब आ, इसका वैल्यू आ गया, नहीं तीनों का वैल्यू आ गया, जो क्या है आपके समान है। तो इस प्रकार से देखिए हमने इस question को सोल्व किया। यहाँ पे हमने किसको फॉलो किया, जो आपको question में टर्म दे रखी है। उसके बाद देखिए ये थोड़ा बेसिक नॉलेज हमने फॉलो कर लिया। ओके, तो यहाँ पर अगेन बताना चाहूँगा, cos alpha cos beta cos gamma आपके direction cosine कहलाते हैं, इनको एल एम एन से लिखते हैं और L square plus M square plus N square बराबर वन होता है। यहाँ पे वैल्यू पुट की, कोस बीटा बराबर कोस अल्फा रख दिया, कोस गामा बराबर कोस अल्फा रख दिया, तो cos square alpha cos square alpha cos square alpha three cos square alpha बराबर में कितना है वन, थ्री को इस तरफ भेजा फिर आगे।